पाठ 22 अनुच्छेद लेखन paragraph writing. अनुच्छेद वस्तुतः निबंध का ही संक्षिप्त रूप होता है। अनुच्छेद लेखन में किसी भी विषय को लेकर उसी के बारे में अधिक से अधिक 10-12 पंक्तियों में अपने विचार व्यक्त करने होते हैं। अनुच्छेद लिखते समय यह विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए कि भाषा सरल व सुगम हो। इसके साथ ही जो विषय आपने लिया है, अर्थात जिस विषय पर आप अनुच्छेद लिख रहे हैं, उसकी पूरी पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए, जिससे संक्षेप में अपने विचार व्यक्त कर सकें। अनुच्छेद लेखन का प्रयोग Hindi में कई विधियों से किया जाता है, जैसे एक, किसी समाचार पत्र में किसी समसामयिक विषय पर लिखना। दो, किसी के द्वारा मिले मौखिक संदेश को दूसरे के लिए लिख कर देना। तीन, अपने किसी विशेष अनुभव को डायरी में लिखना आदि अनुच्छेद लेखन का अच्छा माध्यम होता है। समाचार पत्र, क्षेत्र में बढ़ते अपराध को रोकने का अनुरोध। मैं आपके समाचार पत्र के माध्यम से अपने क्षेत्र इंदिरा नगर में आए दिन हो रही चोरी, डकैती, छेड़छाड़ तथा चेन खींचने जैसी आपराधिक घटनाओं की ओर जिम्मेदार पुलिस अधिकारियों का ध्यान आकर्षित करना चाहती हूँ। अपराधियों की गतिविधियों से ऐसा लगता है कि उन्हें किसी भी तरह का खौफ नहीं है। वे निडर होकर अपने अपराध को अंजाम देते हैं और चले जाते हैं। इस बारे में कई बार पुलिस अधिकारियों को सूचना भी दी गई, किंतु अफसोस की बात है कि उन्होंने इस तरफ जरा सा भी ध्यान नहीं दिया। इस बार मैं यह पत्र आपके समाचार पत्र के माध्यम से प्रकाशित करवाकर आशा करती हूँ कि संबंधित अधिकारियों तक मेरा यह निवेदन पहुंचेगा और वे अनुशासनात्मक कदम उठाएंगे। डायरी लेखन। मेरे विद्यालय में प्रतिवर्ष 14 नवंबर को छात्रों को पिकनिक पर ले जाया जाता है। पिछले वर्ष 14 नवंबर अर्थात बाल दिवस पर हम विद्यार्थियों को पिकनिक के लिए ताजमहल दिखाने के लिए आगरा ले जाने का निश्चय किया गया। हम सभी बसों पर सवार होकर आगरा पहुंच भी गए। वैसे तो सभी क्रियाकलाप आम पिकनिक जैसे ही रहे, किंतु जब मैंने ताजमहल की शुभ्रता एवं भव्यता देखी तो मेरी आंखें खुली की खुली रह गईं।
इतनी खूबसूरत इमारत और उस पर इतनी बारीक कारीगरी मैंने जीवन में पहली बार देखी थी। इसके साथ ही जब हमारे अध्यापक ने ताजमहल के इतिहास की जानकारी दी तो हमारी जिज्ञासा और भी बढ़ी। मैंने अध्यापक से पूछ ही लिया कि उस समय तक तो विज्ञान ने इतनी प्रगति नहीं की थी, फिर यह भव्य इमारत बनी कैसे? हमारे अध्यापक ने हमारी जिज्ञासा को शांत करते हुए समझाया कि ऐसा नहीं है, हमारा देश प्राचीन काल में ही विज्ञान के क्षेत्र में बहुत आगे था। इसका उदाहरण यह ताजमहल तुम्हारे सामने है। अध्यापक द्वारा कही वह बात और ताजमहल देखने का वह अति रोमांचकारी दिन मुझे जीवन में शायद कभी भी नहीं भूलेगा। सूचना पट के लिए मेरा नाम स्निग्धा है। मैं कक्षा छह की छात्रा हूँ। मैं कल अपनी फीस तथा बस का किराया देने के लिए आठ सौ रुपए घर से लेकर आई थी, किंतु विद्यालय में पुस्तक आदि निकालते समय बैग से कक्षा में ही कहीं गिर गया। मैंने खोजने की बहुत कोशिश की, कक्षा में सबसे पूछा भी, लेकिन सब बेकार। यदि किसी को मेरा पर्स मिल जाए या किसी ने देखा हो तो कृपया मुझे वापस करने का कष्ट करें। मैं इस उपकार के लिए अत्यंत आभारी होंगी। रोमांचक प्रसंग। 25 दिसंबर को विद्यालय और कार्यालयों में अवकाश होने के कारण हम लोग पिताजी के साथ चिड़ियाघर घूमने गए। वहां हम लोगों ने तरह-तरह के जीव जंतु देखे। फिर पिताजी हम लोगों को लेकर उस ओर चल पड़े जिधर रंग बिरंगे पक्षी जल में विहार कर रहे थे। वहां पहुंचने से पहले ही पक्षियों के चीखने की आवाजें आने लगी। जैसे ही हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़े तो लोगों की भीड़ एकत्र दिखाई दी। पता चला कि चिड़ियाघर की बाउंड्री वॉल पर न जाने कहां से एक बहुत ही लंबा तथा मोटा अजगर आकर बैठा था। उसे ही देखकर पक्षी चिल्ला रहे थे। चिड़ियाघर के कर्मचारियों को इस बात की खबर दी गई तो वे तुरंत ही वहां पहुंच गए और काफी मशक्कत के बाद किसी तरह उसे वहां से हटाया गया। वह दृश्य याद करके आज भी मेरे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, क्योंकि इससे पहले इतनी नजदीक से और इतना बड़ा सांप मैंने नहीं देखा था।